नमस्कार दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में सिंपल गोइटर के बारे में देखा था और अब हम देखेंगे Toxic goitre के बारे में। देखिए Toxic goitre क्या होता है? It is a complex disorder. ये क्या है? एक प्रकार का कॉम्प्लेक्स डिसऑर्डर है। ये किस वजह से हो रहा है? It is a due to increase level of thyroid hormone, यानी
हाइपरथायरॉयडिज्म की वजह से डेवलप होता है।
ठीक है, इसमें हमें वेरियस टाइप के साइन और सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। इसके हम टाइप्स की बात करते हैं तो प्राइमरी Thyrotoxicosis देखने को मिलता है, जिसे हम डिफ्यूज Toxic goitre के नाम से जानते हैं। इसमें हम पढ़ेंगे graves disease के लिए। ठीक है, सेकंड आता है सेकेंडरी Thyrotoxicosis, जिसे हम टॉक्सिक या मल्टी नोड्यूलर गोइटर के नाम से जानते हैं। थर्ड है टॉक्सिक नोड्यूलर या सॉलिटरी Toxic goitre. Then हम अदर की बात करें, अदर में हमें Thyrotoxicosis देखने को मिल सकता है। किस किस कंडीशन में Thyrotoxicosis देखने को मिलेगा? थायरो Thyrotoxicosis फैसिटिटा। इसमें क्या रहेगा, देखिए अगर कोई पेशेंट है और वो लॉन्ग टाइम तक थायरोक्सिन हार्मोन को अगर लेता रहे तो इस कंडीशन में फॉल्स Thyrotoxicosis देखने को मिलता है। अगला है जोड बेस्डो Thyrotoxicosis. देखिए जोड मीन्स होता है आयोडीन, है ना, जर्मन भाषा में, और वेस्डो मतलब होता है Toxic goitre. इसमें क्या रहता है, अगर आयोडीन की कोई पेशेंट लॉन्ग टाइम तक अगर लार्ज डोज लेता रहे तो उसकी वजह से हाइपरप्ले हाइपरप्लास्टिक एंडेमिक गोइटर डेवलप हो जाता है। और क्या हो सकता है, ऑटो इम्यून थायरोइडाइटिस की कंडीशन में हो सकता है, नियोनेटल Thyrotoxicosis में हो सकता है और स्ट्रोमा ओवेराई। अब हम बात करते हैं graves disease की। देखिए graves disease क्या होती है? It is an auto immune disease. ये क्या है? एक ऑटो इम्यून डिजीज है। That results, इसके रिजल्ट में हमें क्या देखने को मिलेगा? ओवर प्रोडक्शन से देखने को मिलेगा हमें थायराइड हार्मोन का, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेजिया हो जाएगा Thyroid gland के अंदर। इसके बेसिकली हमें तीन चीज तीन चीज़ों की वजह से देखने को मिलता है। बेसिकली इसके तीन कॉज रहते हैं। क्या? हाइपरथायरॉयडिज्म देखने को मिलेगा, एक्सोप्थैल्मोस देखने को मिलेगा और डर्मे डर्मोपैथी देखने को मिलेगी। ये बेसिकली हमें तीन चीज़ देखने को मिलती है graves disease के अंदर। हम इसकी इटियोलॉजी की बात करें, हमें क्या क्या देखने को मिलेगा? ऑटो इम्यून डिसऑर्डर देखने को मिलेगा। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर यानी इसमें क्या रहता है, एंटीबॉडी बन जाती है सर्कुलेशन में, जो टीएसएच रिसेप्टर एंटीबॉडी बनती है। ठीक है, ये एक प्रकार का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। इसके साथ बहुत सारे एसोसिएट डिसऑर्डर भी देखने को मिलते हैं, लाइक अ वर्टाइगो। फैमिली और जेनेटिक हिस्ट्री देखने को मिल सकती है हमें। ठीक है, थायरो स्टिमुलेटर ग्लोबुलिन्स टीएसआई और एल ए एस टी एस की वजह से क्या डेवलप हो सकती है, graves disease डेवलप हो सकती है। एक्सोप्थैल्मस, एक्सोप्थैल्मस की वजह से क्या हमें सिम्टम्स देखने को मिलेंगे? हमें आई सिम्टम्स देखने को मिलेंगे graves disease में, और ये सबसे ज़्यादा पिकुलियर होती हैं। हम बात करें मेल और फीमेल की, तो हमें ये फीमेल में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, साथ में स्ट्रेस की कंडीशन में ज़्यादा देखने को मिलेगी, यंग एज में देखने को मिलेगी हमें कौन, graves disease.
कुछ प्री डिस्पोजिंग फैक्टर हैं जिनकी वजह से हमें graves disease होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जैसे एज की बात करें तो 15 से 45 साल की एज में graves disease ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलती है। कॉमन फीमेल्स में सबसे ज़्यादा कॉमन है, 8 टाइम्स कॉमन रहती है, लगभग 8 टाइम्स। इमोशनली और स्ट्रेस की कंडीशन में भी graves disease कई बार डेवलप हो जाती है। हम बात करें कुछ ट्रिगरिंग फैक्टर हैं जो graves disease होने के चांसेस को बढ़ा देती है, जैसे पोस्टपार्टम पीरियड, उस कंडीशन में क्या रहेगा, graves disease होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आयोडीन एक्सेस लेने की वजह से या फिर किसी की अगर लिथियम थेरेपी चलिए उस कंडीशन में भी हो सकती है। कुछ इन्फेक्शन की कंडीशन में भी थायराइड ये graves disease डेवलप हो जाती है। हम बात करते हैं अब इसकी पैथोलॉजी की कि इसमें हमें पैथोलॉजी में क्या देखने को मिलेगा। देखिए कंटिन्यूस अगर स्टिमुलेशन मिल रहा है जो सेल है तो उसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पे हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेसिया हो जाएगा। ठीक है, अब ये हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लेसिया होने की वजह से जो सेल्स हैं वो कैसे हो जाएंगे, फ्लैट हो जाएंगे और टॉल कॉलमिनार हो जाएंगे। Then उसके अंदर जो कोलॉइड, कोलॉइडल फ्लूइड था वो क्या होने लगेगा, अब डिसअपेयर हो जाएगा इस कंडीशन में, और सेल क्या हो जाएगी, खाली हो जाएगी। साथ में हमें क्या देखने को मिलेगा, रिच वेस्कुलरिटी देखने को मिलेगी। साथ में जो फॉलिकल्स हैं उनमें हमें पेपिलरी प्रोजेक्शंस देखने को मिलता है, हाइपरप्लास्टिक जो एपिथेलियल सेल है उसमें। अब हम बात करते हैं इसके क्लिनिकल फीचर्स की कि हमें क्लिनिकल फीचर्स हमें क्या-क्या देखने को मिलेंगे। तो प्राइमरी Thyrotoxicosis में हमें 8 टाइम मोर कॉमन रहती है फीमेल में, सबसे पहला हमको ये पॉइंट बताना है। सेकंड पॉइंट क्या है कि स्पेशली ये किस एज ग्रुप में देखने को मिल रहा है हमें, 15 से 25 साल की एज में देखने को मिलता है। कुछ जो सिम्टम हमें कैसे देखने को मिलेंगे, अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस हो सकता है, वेट लॉस की कंडीशन हमें देखने को मिल सकती है। और एपिटाइट क्या रहती है इन पेशेंट की, गुड रहती है, बहुत अच्छी एपिटाइट रहती है। कई बार हमें डायरिया देखने को मिलता है और डायरिया के पीछे जो कॉज रहता है वो क्या रहता है कि जो इंक्रीज हो जाती है, जो स्मूथ मसल्स रहती है हमारे इंटेस्टाइन की, स्मॉल इंटेस्टाइन की, जो उसकी स्मूथ मसल्स है उसकी एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है, उसकी वजह से डायरिया होने लगता है। इंटॉलरेंस ऑफ हीट देखने को मिलेगा, है ना, और साथ में ट्रमर्स देखने को मिलेंगे। हाइपर, और हम बात करें स्वेटिंग, एक्सेसिव स्वेटिंग देखने को मिलेगी, ओलिगोमेनोरिया देखने को मिल, मिलता है, और कई केस में हमें जो ब्लड प्रेशर है वो भी हाई हो जाता है। हेयर लॉस देखने को मिलेंगे और साथ में जो आंखें रहेंगी उनमें स्वेलिंग देखने को मिलेगी, स्वेलिंग देखने को मिलेगी। साथ में हार्ट रेट जो रहेगी वो स्लाइटली डिस्टर्ब रहेगी, बढ़ जाएगी, थोड़ी सी बढ़ी हुई रहेगी और साथ में इरेगुलर हार्ट रेट रहेगी। हैंड की अगर हम बात करें तो हैंड्स में हमें ट्रिमर्स देखने को मिलते हैं, साथ में हमें डिफिकल्टी देखने को मिलती है उसकी स्लीपिंग में। अब हम इसकी बात करते हैं जो प्राइमरी Thyrotoxicosis है उसके क्या-क्या हमें साइन देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या साइन देखने को मिलेगा कि इसकी जो इनलार्जमेंट रहेगा, यूनिफॉर्म इनलार्जमेंट रहेगा ग्लैंड का। साथ में जो ग्लैंड रहेगी वो कैसी रहेगी, उसमें कोई भी जो सरफेस रहेगी उसकी स्मूथ रहेगी, उसमें कोई भी नोड्यूल फॉर्म नहीं होगा।
ठीक है, it is more more common रहेगी, ठीक है। इसके बाद हम बात कर सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी हमें कैसी देखने को मिलेगी, सॉफ्ट देखने को मिलेगी, है ना, एंड जो हाईली वेस्कुलरिटी रहेगी। हम याद कैसे रखें इसके सिम्टम्स को, देखिए हम आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे हम एक शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं कि इसके सिम्टम्स को हमें याद कैसे रखना है। तो हम इसको हाइपरथायरॉयडिज्म से ही इसके सिम्टम्स को याद रख सकते हैं। देखिए टी फॉर क्या हो सकता है, tremor, H for heart rate जो कैसी रहेगी, अप रहेगी, बढ़ी हुई रहेगी, बाई मतलब फटिग या यमिंग रहेगी उसको, आर फॉर रेटलेसनेस रहेगी, इसके पेशेंट को बहुत ज़्यादा नर्वस रहेगा, और ओ फॉर ओलिगोमेनोरिया रहेगा, I for intolerance of heat रहेगी पेशेंट को, और डी फॉर डायरिया रहेगा, और आई फॉर इरिटेबिलिटी, और S for sweating, M for muscles weakness या मसल्स वास्टिंग देखने को मिलेगी पेशेंट में, ठीक है। Then हम अब आते हैं इसके थायराइड ग्रेड, इसके हम बात करते हैं सीएनएस सिम्टम्स की, कि हमें सीएनएस में क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले हमें आ, हम बोले ट्रेमर्स देखने को मिलेगा। ट्रेमर्स कहाँ देखने को मिलेगा, हमें टंग में देखने को मिलेगा। जब टंग मुंह के अंदर रहेगी तो उसमें ट्रेमर्स आएंगे। साथ में जो आ, हाथ हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म रहेंगे और उनके अंदर भी हमें ट्रेमर्स देखने को मिलेगा। Then हम सीबीएस की बात करें कि हमें सीबीएस में क्या साइन देखने को मिलेंगे, तो इसकी जो पल्स रेट रहेगी वो कैसी रहेगी, बढ़ी हुई रहेगी, यानी ट्रेकिकार्डिया रहेगा। और ट्रेकिकार्डिया अगर हम बात करें कि पल्स रेट कितनी बढ़ी हुई रहेगी तो मिनिमम नाइन से हंड्रेड पर मिनट रहेगी, है ना, माइल्ड और मॉडरेट कंडीशन में हंड्रेड से वन टेन तक जा सकती है पर मिनट, और सीवियर कंडीशन में मोर देन वन टेन रहेगी। अब हम बात करें आई सिम्टम्स की। देखिए आई सिम्टम्स क्या रहते हैं, इसके बहुत ज़्यादा पिक्यूलियर सिम्टम्स हैं graves disease के। इसमें हमें क्या देखने को मिला, मिलता है, थायरोटॉक्सिक एक्सोप्थैल्मोस देखने को मिलता है। इस कंडीशन में क्या होता है, एक्सोप्थैल्मोस कंडीशन में क्या रहता है कि जो आई बॉल है वो प्रोमिनेंट हो जाती हैं। आई बॉल क्या होंगी, प्रोमिनेंट हो जाएंगी। साथ में जो आई लीड है वो कैसी हो जाएगी, रिट्रैक्ट हो जाएगी। आई लीड कैसी हो जाएगी, रिट्रैक्ट हो जाएगी। देखिए इसके बैकग्राउंड में भी हमने एक पिक दिखाई है जो एक्सोप्थैल्मोस की है। अब हम बात करते हैं इसके रिजल्ट हमें क्या देखने को मिलेगा, एक्सोप्थैल्मोस देख, एक्सोप्थैल्मोस के केस में ये देखने को मिलता है हमें। अब हम बात करते हैं कि इसका असेसमेंट आप कैसे करेंगे एक्सोप्थैल्मोस का। तो इसके लिए कुछ साइन है जिसके बेसिस पर हम इसका असेसमेंट करते हैं। जैसे डल रिम्पल साइन, इसमें क्या रहेगा कि जो रिम ऑफ स्क्लेरा रहेगी वो seen all around the cornea, cornea के चारों तरफ हमें देखने को मिलेगी, looking straight forward and retraction रहेगा अपर आईलिड का, है ना। जब पेशेंट आगे की ओर देखेगा तो उसका जो आई बॉल जो कॉर्निया वाला वाइट वाइट जो पार्ट रहता है वो ज़्यादा बाहर को निकला हुआ हमको दिखता है। जॉफ्रे साइन, जॉफ्रे साइन की हम बात करें तो इसमें क्या देखने को मिलता है, जॉफ्रे साइन देखिए अगला साइन आता है जॉफ्रे साइन। इसमें क्या रहेगा, उसके अब्सेंस हो जाएंगे रिंकल्स फोरहेड पे। देखिए हम पेशेंट को बोलते हैं कि भाई आप ऊपर को देखो, पेशेंट को ऊपर देखने के लिए बोलते हैं, बट उसका जो हेड है उसको फिक्स कर देते हैं। जब वो अपनी आंखों से ऊपर को देखने की कोशिश करता है तो उसका जो फोरहेड है वहाँ पे रिंकल्स या फिर झुर्रियाँ नहीं बनती हैं। जब जो झुर्रियाँ नॉर्मली बनती हैं, जो रिंकल्स नॉर्मली आते हैं वो इस केस में नहीं आती हैं graves disease में।
अगले अगर हम साइन की बात करें तो स्टेलबैक साइन की बात करते हैं। स्टेलबैक साइन में क्या रहेगा, एब्सेंस हो जाती है जो नॉर्मल ब्लिंकिंग है। देखिए हमारी आंखें क्या है, कुछ कुछ टाइम पे अपने से ब्लिंक करती हैं, लेकिन इसमें ये क्या होगा, एब्सेंस हो जाएगा, या फिर हम बात कर सकते हैं कैसा हो जाएगा, इनफ्रिक्वेंट हो जाएगा, जिसकी वजह से जो लुक है वो पेशेंट का कैसा आएगा, स्टारिंग लुक आएगा। अगला हम बात करते हैं अगले साइन की, मोबियस साइन। मोबियस साइन में क्या देखने को मिलेगा, लॉस ऑफ कन्वर्जेंस देखने को मिलेगा on looking to near object. साथ में डिप्लोपिया देखने को मिलेगा पेशेंट को ड्यू टू वीकनेस ऑफ जो एक्स्ट्रा ऑक्यूलर मसल्स है उसके वीकनेस की वजह से, ठीक है। अगले हम साइन की साइन की बात करते हैं, lid lag sign. Lid lag sign या हम इसको वॉन ग्राफिस साइन के नाम से भी जानते हैं। ये सबसे सबसे ज़्यादा केसेस में लगभग हम बोल सकते हैं कि 50% केसेस में हमें ये साइन देखने को मिलता है। इसमें क्या करते हैं, पेशेंट को अपन नीचे की ओर देखने को बोलते हैं, है ना, तो उसकी जो आईलिड रहेगी वो क्या होगी, उसके साथ में मूव नहीं करती है। जैसे वो जैसे अपना आई वो नीचे की ओर देखने की कोशिश करेगा, लेकिन उसके जो पलक हैं वो नीचे नहीं आएंगे, जो आईलिड है वो नीचे नहीं आएंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं एंड्रॉथ साइन की। एंड्रॉथ साइन में क्या देखने को मिलता है, एडिमा देखने को मिलता है, oedema of the eyelid, eyelid का एडिमा देखने को मिलता है, साथ में कंजक्टिवाइटिस देखने को मिलती है। Then हम बात करते हैं गिफ्रॉल्ड साइन की। गिफ्रॉल्ड साइन में हमें क्या देखने को मिलेगा, डिफिकल्टी देखने को मिलेगी इन एवर्टिंग में, उस इन दी अपर आईलिड, ठीक है। और अगले हम बात करते हैं, देखिए हमें कुछ एक कंडीशन देखने को मिलती है। इसको अगली कंडीशन देखने से पहले हम एक शॉर्ट ट्रिक के द्वारा इसको याद करने की कोशिश करते हैं, है ना। इसके लिए हमने एक शॉर्ट ट्रिक बनाई है, उसके द्वारा हम इनको साइन को याद रख सकते हैं। वो शॉर्ट ट्रिक क्या है, देखिए जो डर गया, जो डर गया समझो वो मर गया, है ना, जो डर गया समझो मर गया। देखिए जो से हमने बनाया है जॉफ्रेन साइन, डर से होता है ड्रम्पलिंग साइन, ठीक है, गए से होता है गिफ्लॉर्ड साइन, और समझो से होता है स्टेबलिंग साइन, एम फॉर होता है मोबियस साइन, और ई फॉर होता है एंड्रोथ साइन, are four होता है रोजन्स बैक साइन, और गया से होता है वन गैप साइन या लेड लेग साइन, ठीक है। अगली कंडीशन एक मैलिग्नेंसी की कंडीशन आती है, जब मैलिग्नेंट कंडीशन आती है एक्सोप्थैल्मोस की, है ना, ये जो डिजीज है आई की, उसमें मैलिग्नेंसी की कंडीशन आती है। इसमें क्या रहेगा कि देखिए जो graves disease है, अगर graves disease को अपन ट्रीट ना करें, किसी पेशेंट की graves disease है उसको अगर ट्रीट ना किया जाए तो इनफ्रिक्वेंट ब्लिंकिंग होगी, यानी कि इनफ्रिक्वेंट ब्लिंकिंग है जब ब्लिंकिंग एब्सेंस हो गई है तो उस केस में जो हमारी जो कॉर्निया है वो लगातार किसके कांटेक्ट में रहेगी, एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आएगी, और एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आने की वजह से वहाँ पे हमको इन्फ्लामेशन देखने को मिलेगा कॉर्निया में, कॉर्निया में इन्फ्लामेशन हो जाएगा, साथ में कॉर्नियल अल्सर्स देखने को मिलेंगे, कंजक्टिवाइटिस देखने को मिलेगी क्योंकि बार बार एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है, वो लगातार कांटेक्ट में है। साथ में वहाँ पे इरिटेशन देखने को मिलेगा, आई में क्या होगा, इरिटेशन देखने को मिलेगा, और मे बी ये कई बार ब्लाइंडनेस को कॉज कर देती है।
अगली एक टर्मोलॉजी आती है थायरोटॉक्सिक मायोपैथी। देखिए इसमें क्या रहता है, माइल्ड वीकनेस देखने को मिलती है जो प्रॉक्सिमल जो लिम्स हैं उनकी मसल्स में है ना, हल्की सी वीकनेस देखने को मिलती है, जो अपने हाथ पैर की जो मसल्स रहती हैं उनमें हल्की सी वीकनेस देखने को मिलती है। इसकी वजह से जो पेशेंट को मेन जो सिम्टम्स आता है, जो पेशेंट आके बताता है कि भैया उसको क्लाइंबिंग जो स्टेप है, जहाँ चढ़ने उतरने वाली जो स्टेप है उनमें उसको दिक्कत आती है, वो प्रॉपर उनको नहीं फॉलो कर पाता है, जब प्रॉपर नहीं कर पाता है। अगर कहीं सीढ़ी चढ़ना है या पेड़ चढ़ना है तो वो उसको प्रॉपर नहीं कर पाता है। साथ में उसको कई बार एक्स्ट्रा ऑकुलर जो मसल्स है वहाँ पे भी वीकनेस देखने को मिलती है, जिसकी वजह से उसको डिप्लोपिया की कंडीशन आ जाती है पेशेंट में। साथ में हम बात करें माइस्थेनिया ग्रेविस देखने को मिलता है और इम्यून डिजीज जो है उसकी वीकनेस देखने को मिली और कई बार पीरियोडिक पैरालिसिस देखने को मिलता है इसके पेशेंट में। अगले हम बात करते हैं थायरोटॉक्सिक डर्मोपैथी की। ठीक है, ये क्या है, it is also called, इसको हम एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, प्रीटिबियल मिक्सोडिमा के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या रहेगा, जो पेशेंट का लुक है वो कैसा देखने को मिलेगा हमें, बैक्सी रहेगा, डिस्कलर रहेगा पूरा, स्वेलिंग देखने को मिलेगी हमें उसकी स्किन पे, ऑर्गन्स पे, है ना, इंड्यूरेशन में स्किन पे पूरी स्वेलिंग देखने को मिलेगी। साथ में उसके जो ऑर्गन्स रहेंगे पिंकिश और रेड कलर के देखने को मिलेंगे। आ, उसकी जो लेग रहेगी, है ना, लेग रहेगी और डॉर्सम ऑफ the fit पे हमें इडीमा देखने को मिलेगा, एंटीरियर में स्प्रेडिंग जो रहेगा इडीमा देखने को मिलेगा हमें, लोकलाइज रहेगा और साथ में non pitting type of oedema देखने को मिलता है इसके पेशेंट में। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि अगर हमारे पास graves disease का कोई पेशेंट आया तो उसको हमें क्या-क्या इन्वेस्टिगेशन कराने हैं। तो इन्वेस्टिगेशन में हम कराते हैं उसका सबसे पहले सीबीसी टेस्ट कराते हैं, टी थ्री टेस्ट कराते हैं, टी फोर टेस्ट कराते हैं और टी एस एच टेस्ट कराते हैं। देखिए टी थ्री की जो नॉर्मल वैल्यू रहती है वो कितनी रहती है, 1.3 से 3.5 नैनो पर लीटर रहती है। हम बात करें टी फोर की, तो टी फोर की वैल्यू कितनी रहती है, 5.5 से लेके 15 नैनो मोल पर लीटर के हिसाब से रहती है। इसके बाद हम बात करते हैं टी एस एच की। टी एस एच की जो वैल्यू वो रहती है 0.5 से लेके 5 मिली यूनिट पर लीटर के हिसाब से। हम कई केस में ई सी जी भी कराते हैं। ई सी जी किस केस में कराते हैं, अगर उसकी जो कार्डियक, कार्डियक यानी हार्ट से रिलेटेड अगर कोई सिम्टम्स आ रहे हैं तो उसकी, उसे, उसके इन्वॉल्वमेंट को, हार्ट के इन्वॉल्वमेंट को जानने के लिए हम ई सी जी भी कराते हैं पेशेंट की। साथ में हम एक स्पेशल एंजाइम, एंजाइम टेस्ट रहता है जिसे हम एंटी टी पी ओ बोलते हैं, उसे भी हम कराते हैं। एंटी टी पी ओ क्या, क्या है, थायराइड परऑक्सीडेज जो एंजाइम रहता है उसके लिए टेस्ट होता है, होता है। इसकी अगर हम नॉर्मल वैल्यू की बात करें कि कितनी वैल्यू होती है तो less than 35 international unit per M L रहती है।
ठीक है, पर मिलीलीटर्स रहती है। अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की कि हमें अब साथ में एक टेस्ट और भी करा सकते हैं, यूएसजी करा के देख सकते हैं कि Thyroid gland का इनलार्जमेंट कितना है उसे जानने के लिए। साथ में हम बात करते हैं ट्रीटमेंट की, तो ट्रीटमेंट में हम क्या कराएंगे, प्राइमरी Thyrotoxicosis में हमारे बेसिकली तीन एम रहेंगे पेशेंट के ट्रीटमेंट के लिए। सबसे पहले कि हम उसको रिस्टोर कर लें कि जो नॉर्मल स्टेज में लेके आए, है ना, रिस्टोर टू नॉर्मल स्टेट, उसको नॉर्मल स्टेट में लेके आए। सेकंड हमारा क्या एम रहेगा कि जो फंक्शन, जो ज़्यादा फंक्शन हो रहे हैं यानी कि हाइपर फंक्शन हो रहे हैं उनको रिड्यूस करें, उसके फंक्शंस को नॉर्मल लेके आए। जब ज़्यादा फंक्शन कर रही है ग्लैंड तो उसको कम करें। तीसरा हमारा एम रहेगा कि जो कॉम्प्लिकेशन होने वाले हैं पेशेंट में उनको हम मिनिमाइज कर लें या कम कर लें। उसके लिए जैसे फर्स्ट हमने बोला कि इसको रिस्टोर करेंगे, तो उसके लिए रिस्टोर करने या नॉर्मल स्टेट में लाने के लिए हम कुछ ड्रग को यूज करते हैं जिन्हें हम एंटी थायराइड ड्रग बोलते हैं, जैसे कार्बिमाजोल। कार्बिमाजोल जो ड्रग है उसको हम टेन एम जी हर छः छः घंटे पे देते हैं बारह वीक तक, ठीक है, उसको एक्शन, एक्शन को कम करने के लिए। साथ में हम अगर हमें मेंटेनेंस करके रखना है तो उसके लिए हमें टेन एम जी दिन में तीन बार देना होता है। ये जो कार्बिमाजोल है ये ब्लॉक, ब्लॉक ऑक्सीडेशन है, ब्लॉकेज कर देती है। जो ऑक्सीडेशन जो एक स्टेप रहती है, हमने आप स्टार्टिंग में बात करी थी जब ग्लैंड की फिजियोलॉजी पढ़ रहे थे कि आयोडाइड से क्या बनता है, आयोडीन बनता है। तो जो ये वाली जो स्टेप है आयोडाइड से आयोडीन बनने वाली, ये उसको स्टॉप कर देती है। तो अल्टीमेटली टी थ्री और टी फोर बनना भी कम हो जाता है। आगे हम बात करते हैं प्रोपेनोलॉल इनहिबिटर, इनहिबिट्स। ये इसकी हम बात करें तो बीस से लगभग चालीस एम जी दिया जाता है दिन में दो से तीन बार, है ना। और ये क्या रहती है, बीटा ब्लॉकर्स टाइप की रहती है, तो ये साथ में ट्रेकी जो कार्डिया हो रहा है उसको भी रिड्यूस करने का काम करती है। अदर कुछ ड्रग हैं जैसे पोटेशियम परक्लोरेट, जिसे हम दो सौ से चार सौ एम जी पर डे देते हैं। साथ में एक मेडिसिन और आती है प्रोपाइलोथायोयूरेसिल, जिसे हम लगभग दो सौ से दो सौ एम जी दिन में तीन बार देते हैं, और ये जो ड्रग है वो प्रेगनेंसी में भी पूरी तरीक़ा से सेफ है। अगला जो ट्रीटमेंट का मोड आता है वो आता है radio active thyroid, thyroid therapy. अपन ये भी यूज करते हैं पेशेंट में, रेडियो एक्टिव थायराइड थेरेपी भी कई पेशेंट में अपन यूज करते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आता है अपने पास सर्जरी का। तो सर्जरी में हम यूज करते हैं थायराइडेक्टोमी कराते हैं, लेकिन ये इस केस में हमें क्या कॉज हो जाता है, हाइपोथायरॉयडिज्म कॉज हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके सेकेंडरी गोइटर की। देखिए सेकेंडरी गोइटर क्या होता है। When the toxicity uh, superimposes on the previously pathological goiter called secondary goiter. देखिए जो पिछली जो पैथोलॉजी डेवलप हुई है वो आगे जाके Toxic goitre की सेकेंडरी स्टेज बनाती हैं।
अब हम बात करते हैं टॉक्सिक मल्टी। देखिए सबसे पहले क्या हुआ, ग्वाइटर फॉर्म हुआ है ना, ग्वाइटर फॉर्म होने की वजह से बाद में क्या होगा, टॉक्सिक कंडीशन में मल्टी नोड्यूल बनने चालू हो जाते हैं, नोड्यूल्स बनते हैं और मल्टी नोड्यूल बनने लगती है। पहले नोड्यूल बनेगा देन मल्टी नोड्यूल्स बनते हैं। Toxic goitre क्या करेंगे, एडिनोमा बनेगा, सबसे एडिनोमा और ग्वाइटर बनते हैं। एग्जाम्पल हम बात करेंगे, ये सेकेंडरी ग्वाइटर देखने को मिलेगा एंड फीचर टॉक्सिसिटी अपीयरेंस रहेगी। वेरिएबल इंटरवल्स में हमें देखने को मिलेंगे, देन स्वेलिंग देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं कि जो सेकेंडरी Toxic goitre है और प्राइमरी Toxic goitre है उसमें डिफरेंस क्या है। हम डिफरेंस की बात करते हैं तो प्राइमरी जो Toxic goitre है उसमें हमें देखने को मिलेगा कि जो उसके सिम्टम्स हैं वो ग्वाइटर के साथ में ही आते हैं। जबकि हम सेकेंडरी की बात करें तो सेकेंडरी के जो सिम्टम्स हैं वो पहले ग्वाइटर आएगा, उसके कुछ टाइम बाद, बाद में सिम्टम्स आते हैं, टॉक्सिक सिम्टम्स आते हैं। सेकंड हम देख सकते हैं डिफरेंस की जो पेशेंट है उसमें किस में देखने को मिलता है प्राइमरी, तो यूजुअली यंग पेशेंट में देखने को मिलता है। जबकि जो सेकेंडरी Toxic goitre है वो यूजुअली हमें थर्टी फाइव एज के बाद देखने को मिलता है। मेल फीमेल के अगर हम रेशियो की बात करें तो प्राइमरी में जो है सिक्स, सिक्स रेशियो वन देखने को मिलता है, जबकि सेकेंडरी Toxic goitre में है एट रेशियो वन देखने को मिलता है। सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो अपीयर्स होंगे सडनली। जो प्राइमरी है उसके जो सिम्टम्स है वो कैसे अपीयर होते हैं, सडन अपीयर होते हैं और माइल्ड रहते हैं, धीरे धीरे कभी कभी देखने को मिलते हैं। जबकि जो सेकेंडरी Toxic goitre है उसके जो सिम्टम्स हमें कैसे देखने को मिलेंगे, ग्रेजुअली देखने को मिलेंगे और यूजुअली कैसे रहेंगे, माइल्ड रहेंगे। देन हम बात करें प्राइमरी जो Toxic goitre है उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, नर्वस मैनिफेस्टेशन देखने को मिलेगा। जबकि सेकेंडरी में हमें सीवीएस सिम्टम्स का मैनिफेस्टेशन देखने को मिलेगा या डोमिनेंसी देखने को मिलेगी। एक्सोप्थैल्मोस हमें जो आई के साइन है वो हमें कॉमन देखने को मिलते हैं प्राइमरी में, क्योंकि यहाँ पे graves disease होती है। और जबकि सेकेंडरी की अगर हम बात करें तो जहाँ में हमें एक्सोप्थैल्मोस साइन देखने को नहीं मिलता है या एक्सोप्थैल्मोस नहीं देखने को मिलते हैं, आई के जो सिम्टम्स हैं वो देखने को हमें नहीं मिलते हैं। आगे हम देखें कि जो प्राइमरी Toxic goitre है वहाँ पे हमें जो उसकी स्वेलिंग है वो कैसी देखने को मिलेगी, यूनिफॉर्म देखने को मिलेगी। साथ में इसकी जो स्वेलिंग है वो कैसी रहेगी, मॉडरेट टाइप की रहेगी। जबकि हम बात करें सेकेंडरी Toxic goitre की तो उसकी जो स्वेलिंग है वो कैसी रहेगी, नोड्यूलर रहेगी और साथ में वो बहुत बड़ी देखने को मिलेगी हमें। ठीक है, अगली जो वीडियो रहेगी उसमें हम बात करेंगे Thyroid gland के कुछ नियोप्लाज्म के बारे में, उसके कैंसर के बारे में बात करेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।